कि नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप का और रखने वीडियो में और रखने टोपिक के साथ चीनुक मोडेल लखना उसे गाय तो क्या किसी की साज ही सो सकती है या तो सूरी किया हुआ है सभी दोस्तों पहले वीडियो ही देख लेते आशा करेंगे पसंद आए गार पसंद कहीं का इट कहीं का रोड़ा भानमती ने कुनबा जोड़ा ज्यादा नहीं तो थोड़ा थोड़ा यही केस बन चुका है भारते मीडिया का कहीं की एक खबर लाते हैं उसे कहीं से जोड़ते हैं और फिर उसका ऐसा मिक्श्चर तयार करते हैं जिससे भारत को दुनिया भर म शर्मिंदगी जेलनी पड़ती है इस बार भी कुछ ऐसा हुआ है लेकिन हैरानी की बात ये है कि इस बार इन्होंने चार साल पुराना मुद्दा उठाकर भारत की छवी को खराब करने की कोशिश करी है दरसल पूरा मामला कुछ इस परकार से है कि आपको याद होगा कि सन 2020 मे उत्तर परदेश की राजदानी लखनों में एक डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया गया था जिसमें बहुत सारी कंपनियों ने आकर अपने अपने जो प्रोड़क्ट थे मतलब की जो अपने लड़ा को विमान थे अपने जो चार्टर एकाफ्ट थे इसके लावा अन्य जो हतियार वो बना रही थी सब दुनिया के सामने परदर्शित किये थे और ये डिफेंस एक्सपो बहुत ज़्यादा शांदार तरीके से संपन हुआ था और इसकी वज़े से भारत को दुनिया भर में ख्याती भी मिली थी और भारत को जो डिफेंस मार्किट है उसमें एक लाई जाने लगी खबर ये कि इस डिफेंस एक्सपो में डियार डियों ने जो चिनुक हेलिकोप्टर है जिसे हमने अमेरिका से खरीदा है जिसे की वर्ल का बेस्ट ट्रांसपोर्ट हेलिकोप्टर कहा जाता है ये हमने अमेरिका से खरीदा था इसी को दुनिया के सामने प पचास लाक रुपए के करीब इस मोडल की कीमत थी इसे हमने बना कर दुनिया के सामने रखा था कि हमने अमेरिका से ये खरीदा है इसे हम अपने सेना में शामिल करेंगे लेकिन बता जा रहा है कि इस defense xpo के बाद ये model defense xpo से चुरा लिया गया या फिर ये गाइब हो गया और ये मिला ही नहीं कभी डियाइडियों को और आपको बता दू कि ये खबर लगबग 24 घंटों तक फैलती रही कुछ इंटरनेशनल पत्रिकाओं ने भी से कवर किया जिससे की भारत की छवी खराब होने लेगी लेकिन अच्छी बात ही रही कि भारत की जो डिफेंस मिनिस्ट्र है वो तुरंट सामने आई और उन्होंने इस खबर को डिबंग किया साथ ही ये भी कहा ये खबर पूरी तरीके से मिसलीडिंग है वो कैसे दरसल इसको लेकर डियाइडियों ने स्टेटमेंट जारी किया और कहा कि जो चीज थी ही नहीं वो गायब कैसे हो सकती है मतलब कि इ इसे परधरशित करना होता तो वो खुद मॉडल बनाकर इसमें ले आती हमारा तो चीनुक हेलिकॉप्टर से दूर दूर तक कोई नात नहीं है ऐसे में हम इसे परधरशित करते ही क्यूं और यही कारण है कि हमने इसका कोई मॉडल नहीं बनाया जब हमने मॉडल बनाया ही नहीं तो हम उसे परदरशित कहां से करते और जब परदरशित ही नहीं किया तो वो गायब कहां से हो गया ऐसे में ये खबर पूरी तरीके से एक फेक न्यूज है और ये बात बिलकुल सही है क्योंकि देखिए जो कमपनी जिस हतियार का निर्मान करती है वो खुद मोडल बना और फिर दुनिया के सामने परदरशित करती है आप खुद सोचिए कि आप एक कमपनी के मालिक है आपकी जो रैवल कमपनी है वो कोई हतियार बना रही है तो आप उसका मोडल बनाकर परदरशित क्यों करोगे ऐसे में डिया डियो को क्या ज़रत कि वो चिनुख के नतर तक कि ब्लाइध कर देखने के लिए कहीं सारे मीडिया है जो पार्टी का विरोध करते हुशी कोई दिहकत ने लोक्ता नीक्ता है सब का अधिकार है अच्छी लेकिन उस विरोध के साथ साथ कही ऐसा विरोध निकल जाती है जहांपे देश की बात आजए एक बात यह होती है हम भी यूटूब पर चैनल सलाते हैं तो आप हमारे चैनल देख रहे हो तो उसका मतलब यह नहीं है कि हम हमारे फायदे के लिए हम देश को ही दाओ पे लगा पाने के लिए या तो टी आर पी पाने के लिए उस टीवे जैलर में तो टी यार्पी होती है और इसमें तो हम भी बोलते है यूटूब में तो तो कुछ यह यह होता है कई तो आपने दिगा खूंग की आप के लिए निज को तो इतना मसोड दिया दाता है इतना उसमें वो क्या मतलती है लोग कितना बड़ा हंगामा हो गया तो कितनी बड़ी और अभी प्रोब्लम यह एक आई पील से रहा था तो टी आपी कम मिल रही होगी तो सकता है कुछ ना कुछ किया तीन साल पुराना आप डियार्ड वो बोल रहा है कि वह अधिसा तो नहीं जो शीज वजुद में नहीं थी उसको आप वजुद में ला रहे हो बागे दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट में लिखकर आप हमें जरूर बता दिए फिलाल आपसे विदाय ले दें मिलेंगे और एक ने वीडियो में आपके साथ तिल देन जैनीन जै बारत